दोस्तों कलर्स टीवी पर प्रसारित हुआ सेरियल परिनीती तो आप सभी देखी रहे होंगे जिसमें टीवी इंडस्ट्री की खुब सूरत और बहतरी नदकारा आचल साहू इस सेरियल में परिनीत की किरदार को निभाती हुई नजर आ रही हैं जिसमें इनकी दमदार दर्सकों का खुब प्यार मिला है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि अभिनीत्री आचल साहू के अब तक निभाए गए सभी किरदारों में से किसी किया है दर्सकों ने सबसे ज़्यादा पसंद और इनका कौन सा किरदार रहा है सबसे बैस्ट नहीं जानते तो कोई बा पसंद किया है और इनकी किरदार को सबसे जादा बैस्ट बताया है तो आईए जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो के जरिये नंबर थ्री वस्मा बेगी सबसे पहले बात करते हैं आचल साहू के सीरियल क्यों उठे दिल छोराए में इनके वस्मा बेगी के किरदार को भान बनाती हुई नजर आई थी तभी तो दर्शकों इस सी्रियल में इन्हें वस्मा लगी के किरदार को बहत ही पसंद किया था तो इस तरह से इसateurs में आचल साहू के वस्मा लगी रॉल को दर्शकों नें बैस्ट बताया और इससे लिस्ट में इनका नाम नमबर तो बता दे परीनीती सेरियल में अभिनेत्री आचल साहु परीनीत के किरदार को निभाती हुई नजर आ रही हैं जिसमें इनके सिंपल और आचल साहू के परिनीत के किरदार को दर्सकों ने बेस्ट बताया है तभी तो इस लेस्ट में आचल साहू के परिनीत के किरदार का नाम नमबर दो पर सुमार होता है नमबर वन बोंदिता अगर आचल साहू के किसी रोल को सबसे जादा दर्सकों ने बेस्ट बताया है तो आपको बता दे कि वो आचल साहू का सीरियल बैरिस्टर बाबु में इनका बोंदिता का किरदार ही है जिसमें अभिनेत्री आचल साहू बोंदिता की किरदार को निभात अपनी दमधार एक्टिंग के साथ साथ एक समझदार लर्की और केरिंग और पजेसिव अंदाज से दर्सकों की फेवरिट बन गई थी जिसकी वज़े से दर्सकों ने आचल सहु के बैरिस्टर बावू सीरियल में इनके बोंदिता की किरदार को सबसे जादा बैस्ट बताया हैं जी हाँ क्योंकि इनके किरदार ने दर्सकों का काफी जादा दिल जीत लिया था जिसकी वज़े से दर्सक बोंदिता के किरदार को ही बैस्ट बताते हैं और इनका यही किरदार नमर वन पर सुमार होता है तो दोस्तों आप आचल सहु के इन तीनों करेक्टर में से किस को सबसे जादा बैस्ट मानते हैं आप हमें अपनी राई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथ ही टीवी जगत से जुरी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले